Hello everyone, welcome to ArriveOnlineclasses. This is Praveen here. Previous year HPTET की क्वेश्चन सीरीज में आज का जो टॉपिक है Biological classification है। क्लास प्लस वन का ये चैप्टर नंबर टू है, जहाँ पे आपको क्लासिफिकेशन से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन, स्पेशली जो five kingdom system of classification है वहाँ से देखने को मिलते हैं। बात करें वेटेज की तो कुछ ज़्यादा वेटेज नहीं है, कुछ ऐसे पेपर भी थे जिनमें कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, बट इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो मैं आपको दस पंद्रह एडिशनल क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट जो है वो भी इसमें बताऊंगी। साथ में कुछ टेबल एनसीईआरटी में इस चैप्टर में है वो भी आपको बताऊंगी, जैसे कि यहाँ पे फाइव किंगडम किसने दिया, टू किंगडम क्लासिफिकेशन के बारे में, और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो टेबल से निकलते हैं या फिर हाईलाइटेड एनसीईआरटी के क्वेश्चंस है वो भी आपको कंसेप्ट के साथ बताऊंगी। जैसे जैसे आपके एमसीक्यूज आएंगे उनके कंसेप्ट भी साथ में एक्सप्लेन होते रहेंगे। इससे पहले Biological classification के किंगडम एनिमेलिया और प्लांट हम ऑलरेडी कर चुके हैं, अगर आपने विजिट नहीं किया है तो आप देख सकते हैं उन वीडियोस को भी इसी playlist में। फर्स्ट क्वेश्चन है, which class of protozoa is totally parasitic. तो पहले तो प्रोटोजोआ बिलोंग कहाँ से करता है? ये किंगडम सेकंड यानी कि प्रोटिस्टा का मेंबर है, किंगडम प्रोटिस्टा का मेंबर है। और जो प्रोटोजोन्स हैं उनकी क्लासिफिकेशन भी आपको जो एनसीईआरटी में दे रखी है वो मैं बता देती हूँ। जितने भी प्रोटोजोअन एनिमल्स हैं उनको आगे क्लासीफाई कर दिया गया है और इनकी क्लासिफिकेशन है, एक आते हैं स्टूडेंट इसमें अमीबॉइड प्रोटोजोन्स, दूसरे आते हैं फ्लैजिलेटेड, ये एनसीईआरटी में है तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद सीलिएटेड, जिनमें सीलिया प्रेजेंट होते हैं थ्रू आउट द बॉडी, और एक आते हैं स्पोरोजोन। ये नाम आप लिख लीजिए, साथ में इनके एग्जाम्पल भी इंपॉर्टेंट है। अमीबॉइड से नाम से पता लग रहा है अमीबा, और एक और है दैट इज एंट अमीबा, ये इसका नाम भी अमीबा से काफ़ी मिल रहा है। फ्लैजिलेटेड में आपको नाम याद रखना है दैट इज ट्रिपाइनोसोमा, ट्रिपाइनोसोमा। सीलिएटेड में आपको याद रखना है पैरामीशियम, पैरामीशियम। और स्पोरोजोन का एग्जाम्पल आपको दैट इज प्लाज्मोडियम, जो कि मलेरिया का कॉजल ऑर्गेनिज्म है। आपसे यहाँ से ये क्यों इंपॉर्टेंट है पढ़ना, आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, identify, for example identify member of ciliated protozoan. तो अगर अब एनसीईआरटी में ये है सब कुछ क्लासिफिकेशन दे रखी है, अगर आपको पता नहीं होगा कि कौन सा एग्जाम्पल किसका है तो आप वहाँ पे इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। और जो भी मैंने आपको एग्जाम्पल स्टूडेंट्स बताए वो एनसीईआरटी के ही मैंने आपको एग्जाम्पल बताए। अब इनमें से जो प्रोटोजोआ है जो पैरासिटिक, टोटली पैरासिटिक है, यहाँ पे स्टूडेंट सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
ओके, जिसमें प्लाज्मोडियम भी आता है। प्लाज्मोडियम जो है आपको एक तो पता चल गया कि प्रोटिस्टा से बिलोंग करता है और स्पोरोजोन है, एक स्पोरोजोआ से बिलोंग करता है, पैरासाइट है, ह्यूमन के लिए भी पैरासाइट है, है ना, और ह्यूमन की बॉडी के अंदर रहता है, इसलिए एंडो पैरासाइट होगा ह्यूमन के लिए कौन, प्लाज्मोडियम। और प्लाज्मोडियम से एक और क्वेश्चन देखने को मिला है कि ये डायाजेनिक ऑर्गेनिज्म है, यानी कि इसको अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए दो होस्ट की ज़रूरत होती है। एक तो ये मस्किटो की बॉडी में रहता है और दूसरा ह्यूमन की बॉडी में रहता है, इसलिए दो होस्ट इसको चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, amoeba moves with the help of. तो स्टूडेंट आपको पता है जैसे अमीबा की इरेगुलर बॉडी इस तरह से होती है, तो जब उसे मूव करना होता है तो टेम्पररी फीट उसमें बन जाते हैं, इस तरह से टेम्पररी फीट बन जाते हैं। इन्हें हम या तो मैं कह रही हूँ टेम्पररी फीट या फॉल्स फीट या फिर इनको स्यूडोपोडिया स्टूडेंट कहते हैं। अपना फूड कैप्चर करने के लिए भी इनकी हेल्प लेते हैं। और जब अमीबा फूड लेता है स्टूडेंट, ये दो टर्म इंपॉर्टेंट है, फूड अमीबा जब लेता है किस प्रोसेस के थ्रू अपना फूड लेता है स्टूडेंट, उसका नाम है एंडोसाइटोसिस। एंडोसाइटोसिस की मदद से अमीबा अपना फूड गेन करता है। अगर मान लो अमीबा लिक्विड फूड मटेरियल लेता है, ठीक है, तो हम उसे क्या कहते हैं, पीनोसाइटोसिस। पीनोसाइटोसिस। और अगर वो सॉलिड फूड मटेरियल एनगल्फ करता है सॉलिड, तो उसे हम कहते हैं फैगोसाइटोसिस। ठीक है, ये दो टर्म भी आप याद रखेंगे। पीनो, पीना है, पीना क्या है, लिक्विड कुछ होगा, तो ऐसे आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। यानी कि एंडोसाइटोसिस आगे दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, pinocytosis and phagocytosis. Next question है सेल वॉल ऑफ फंगस। ये क्वेश्चन दो तीन बार रिपीट हुआ है। मेड अप ऑफ, तो फंजाई की जो सेल वॉल होती है काइटिन से बनी होती है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेल वॉल अगर बैक्टीरिया की पूछेंगे आपसे तो वो बनी होती है पेप्टिडोग्लाइकेन, पेप्टिडोग्लाइकेन या फिर इसे म्यूरिन भी कहते हैं। Other name of peptidoglycan is murein. और सेल वॉल प्लांट की भी पूछ सकते हैं, तो प्लांट की होती है स्टूडेंट सेल्यूलोज से बनी हुई, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the processes is performed exclusively by bacteria. Bacteria इनमें से कौन सा प्रोसेस जो है ह्यूमस फॉर्मेशन, तो जो डेट्राइटिवोर्स होते हैं या आप कह सकते हो कि जो डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर पे जो है वो डीकम्पोजर्स भी हम उन्हें कहते हैं, तो उसमें सिर्फ बैक्टीरिया ही नहीं आते, उसमें जो है वो अदर मोल्ड, मशरूम, फिर then your fungus, other fungus वो भी आते हैं। एंटीबायोटिक भी नहीं होगा, नाइट्रोजन सिंपली नहीं। तो synthesis of vitamin in human intestine जो है ये इसका अप्रोप्रिएट, अदरवाइज ह्यूमस फॉर्मेशन में भी कहीं ना कहीं कुछ अमाउंट में करता है, बट यहाँ पे सबसे ज़्यादा हमारी जो इंटेस्टाइन होती है, अगर मैं ह्यूमन की बात करूँ तो ई कोलाई यानी कि एस्क्रीशिया कोलाई वहाँ पे प्रेजेंट होता है। ये एस्क्रीशिया कोलाई एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, याद रखेंगे ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है, और ये ह्यूमन के इंटेस्टाइन में विटामिन बनाता है। और मोस्टली कौन सी विटामिन बनाता है ये भी आप नोट कर लीजिए, विटामिन के बनाता है। Next question is which of the following is edible fresh water algae. तो यहाँ पे इसका सही आंसर स्टूडेंट ऑप्शन सी हो जाएगा, दैट इज क्लोरेला। क्लोरेला जो है वो एक आपका मेंबर जिसको as a supplementary food space में भी ले जा ले जाया जाता है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन। अदर ऑप्शंस की बात करें तो माइक्रोसिस्टिस जो है ये ब्लू ग्रीन एल्गी से बिलोंग करता है, साइनोबैक्टीरिया है आपका, और नॉस्टॉक भी साइनोबैक्टीरिया है। नॉस्टॉक से एक क्वेश्चन और भी आता है कि इसकी बॉडी के अंदर एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर होता है जो कि नाइट्रोजन को फिक्स करता है, उसे क्या कहते हैं, दैट इज हिट्रोसिस्ट, हिट्रोसिस्ट उसे हम कहते हैं। और लैमिनेरिया जो है वो मेंबर है ब्राउन एल्गी का, और मैंने आपको बताया है कि ब्राउन एल्गी जो है ब्राउन क्यों होती है, उसके अंदर क्या पिगमेंट होता है, दैट इज फ्यूकोजेंथिन। ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पूछा जा चुका है, लास्ट वीडियो में हमने ये किया है। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Next question, cell wall of diatom is formed of. Diatoms की बात की गई है, थोड़ा सा थोड़ा सा डीप क्वेश्चन यहाँ पे लिया है। एक तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये प्रोटिस्टा का मेंबर है, प्रोटिस्टा किंगडम प्रोटिस्टा, डायटम की बात कर रहे हैं। और आगे प्रोटिस्टा की भी आगे क्लासिफिकेशन जो दे रखी है उसमें जो ग्रुप है उसका नाम है क्राइसोफाइट, क्राइसोफाइटा बोल सकते हैं आप, इससे ये बिलोंग करता है। दिया गया है कि जो गोल्डन एल्गी और डायटम्स हैं वो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं इस ग्रुप में, क्राइसोफाइट्स और प्रोटिस्टा का ये मेंबर है। सेल वॉल की बात की गई है तो एनसीईआरटी में सिलिका से इसकी सेल वॉल बनी होती है, ये गिवन है। इवन सेलुलोज के बारे में एनसीईआरटी में नहीं है, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, किसी भी अदर ऑप्शन में सिलिका नहीं लिख रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एडिबल मशरूम मॉर्चेले की बात करें, ये एक एडिबल मशरूम है और बहुत महंगी ये बिकती है और रेयर होती है। और इसमें से अगारिकस जो है ये भी स्टूडेंट एक जो है एडिबल मशरूम ही है। और यहाँ पे अगैरिकस की बहुत सारी अदर स्पीशीज़ ऐसी भी होती है जो पॉइजनस भी होते हैं, यानी कि अगैरिकस में एडिबल मशरूम और पॉइजनस दोनों आते हैं। अब यहाँ पे A B option both, A और सी ऑप्शन तो दे के नहीं रखा हुआ है, अदरवाइज ए और सी दोनों करेक्ट होना था। पक्सीनिया की बात करें अगर हम यहाँ पे, तो पक्सीनिया स्टूडेंट ये कॉज करती है आपकी एक वीट रस्ट डिजीज।
Wheat rust disease cause करती है। ये भी एक फंगस है। यहाँ पे तीनों ही फंजाई के ही मेंबर यहाँ पे दिए गए हैं। Next question, main component of cell wall of fungi, ये जो है पहले भी क्वेश्चन आया हुआ है, काइटिन इसका सही आंसर हो जाएगा। Next question, which one is correct as per binomial nomenclature. जब हम बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर के रूल्स पढ़ते हैं उस टाइम, अभी जो है इस लेवल पे आप टेट का पेपर दे रहे हैं तो इस एमसीक्यू का क्वेश्चन आप सभी को आना चाहिए। ये मैं आपको नहीं बताने वाली हूँ, इसमें आप खुद देखिए कि कौन सा आंसर सही होगा, बिकॉज बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। Component of cell wall of fungi, ये इसमें आपको बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर के कुछ एडिशनल क्वेश्चन जो एनसीईआरटी में गिवन है वो बता देती हूँ। दीज आर, अगर आपसे बात करें फर्स्ट पॉइंट की जो बोटेनिकल या जूलॉजिकल, अगर दोनों को साथ में हम बायोलॉजिकल नेम कह देते हैं, ये नेम किस भाषा में होते हैं? होते स्टूडेंट जनरली ये लैटिन भाषा में है, लेकिन अगर हम इन्हें लिखना है, अगर हमें राइट करना है तो रिटन इन इटैलिक्स, ये याद रखेंगे इटैलिक्स, और अगर हम इसे इंग्लिश में लिखते हैं तो हमें इनको अंडरलाइन करना होता है। जैसे कि ये कैसे हम इसको समझेंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रही हूँ कि हाँ यह बात है, ठीक है, बात है, तो मैं हिंदी बोल रही हूँ, मेरे वर्ड्स क्या हैं, हिंदी के हैं, लेकिन मैं उसे लिख कैसे रही हूँ, इंग्लिश में, ठीक है, ये बी ए ए टी क्या है, इंग्लिश है। तो इसी तरह से होते किस भाषा में है वो, लैटिन में, लिखते किस में है, इटैलिक्स में। इस तरह से आप समझ सकते हैं इसको। और जो ये बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर का जो पूरा रूल रेगुलेशन ये दे रखे हैं, ये नेमिंग सिस्टम जो है ये कार्लस लीनियस ने जो है वो दिया है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, एनसीईआरटी में गिवन है। इसमें स्टूडेंट हम लिखते हैं एक जीनस, दूसरा नाम होता है, इसको हम जेनेरिक नेम कहते हैं, जेनेरिक नेम, और इसको स्पेसिफिक एपिथेट कहते हैं। हाईलाइटेड पॉइंट है, एनसीईआरटी में पूछा जा सकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है temporary finger like projection of amoeba are. तो अभी हमने एक क्वेश्चन किया अमीबा के फूड के रिगार्डिंग भी, लोकोमोशन के रिगार्डिंग भी, और यहाँ पे आपको इसका आंसर सही पता होना चाहिए, that is pseudopodium. Temporary structure बनते हैं। Diatoms the chief producers of ocean belongs to group. अब डायटम्स मैंने पहले आपको बताया कि प्रोटिस्टा का मेंबर है और क्राइसोफाइटा से ये बिलोंग करता है। डायटम के साथ साथ गोल्डन एल्गी भी क्राइसोफाइटा से बिलोंग करते हैं। ये जो है डायटम्स फ्रेश वाटर और मेरीन एनवायरनमेंट दोनों में रहता है। बात करें स्लाइम मोल्ड की, ये भी प्रोटिस्टा का ही मेंबर है और स्लाइम मोल्ड इन्हें हम जो है स्पोरोफिटिक प्रोटिस्ट भी कहते हैं। इसके बाद डाइनोफ्लैजिलेट्स, ये भी प्रोटिस्टा की ही एक क्लास है, और यूग्लिनॉइड, दोनों से आप एक पॉइंट ध्यान में रखेंगे कि दोनों के मेंबर फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं। और यूग्लीना का स्पेशली मेंबर, जो यूग्लिनॉइड का यूग्लीना मेंबर है, उसे पहले प्लांट्स में रखा गया था क्योंकि उसके पास क्लोरोफिल है, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करता है। लेकिन आप ध्यान में रखेंगे एनसीईआरटी में डाइनोफ्लैजिलेट्स के पॉइंट्स में लिखा हुआ है कि ये भी फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, take up the wrong statement. First है cell wall is absent in Animalia, ये करेक्ट है। Some fungi are edible, yes. Nuclear membrane is present in Monera, no. Protist are unicellular eukaryotic organism, yes. तो स्टूडेंट्स, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कैसे होगी मोनेरा में जब प्रॉपर न्यूक्लियस ही नहीं होता? क्यों? क्योंकि वो प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। एक टेबल एनसीईआरटी में बना हुआ है, मैं जस्ट उसको आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ क्योंकि यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे स्टूडेंट पहले दिया हुआ है मोनेरा के बारे में टेबल में, मोनेरा इसमें बताया हुआ सेल टाइप इसका प्रोकैरियोटिक है। इसकी सेल वॉल के बारे में बोला हुआ है कि जो सेल वॉल है इसकी वो किसकी बनी होती है, नॉन सेलुलोजिक होती है, पहली बात नॉन सेलुलोज से बनी होती है, प्लस पॉलीसेकेराइड और अमाइनो एसिड जो है इसमें होते हैं। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डायरेक्ट लिखा हुआ है एब्सेंट है मोनेरा में और यूनिसेलुलर होते हैं इसके मेंबर। ठीक है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें, ये भी दिया हुआ है एनसीईआरटी में, तो ये जो है ऑटोट्रॉफिक भी होते हैं और हेटरोट्रॉफिक भी होते हैं। सेकंड दे रखा है प्रोटिस्टा का, प्रोटिस्टा यूकैरियोटिक है। देखो मोनेरा को छोड़ के बाकी सब जो है यूकैरियोटिक हैं, सिर्फ मोनेरा प्रोकैरियोटिक है, बाकी याद रख, याद आपको रखने की जरूरत नहीं है। एक सिर्फ एक प्रोटिस्ट जो सॉरी एक प्रोकैरियोटिक, बाकी सब प्रोटिस्टा वगैरह सब क्या है यूकैरियोटिक। और प्रोटिस्टा की जो सेल वॉल है वो कुछ एक में प्रेजेंट होती है, इस तरह से देके रखा है प्रेजेंट इन सम। और अगर इसमें आगे जो इसके ग्रुप्स दिए हुए हैं जैसे कि क्राइसोफाइटा में सिलिका प्रेजेंट होता है सेल वॉल में, और अगर यूग्लिनॉइड की बात करें तो उसमें पैलिकल भी होता है, प्रोटीन रिच लेयर होता है, और कुछ में सेलुलोज की स्टफिंग भी होती है। बात करें सेलुलर लेवल की तो प्रोटिस्टा भी यूनिसेलुलर होते हैं, लेकिन ये यूकैरियोटिक हैं, याद रखिएगा यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक मेंबर हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन ये ऑटोट्रॉफिक हेटरोट्रॉफिक दोनों होते हैं। फंगस की बात करें अगर फंजाई की तो यूकैरियोटिक होती है, सेल वॉल मोस्टली काइटिन की बनी होती है, एज वेल एज इसमें सेल्यूलोज ध्यान में रखेंगे बिल्कुल भी नहीं होता है, लिखा हुआ है एनसीईआरटी में विदाउट सेल्यूलोज होती है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है क्योंकि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है तो इसलिए बॉडी इसकी मल्टी सेलुलर होती है एक्सेप्ट वन मल्टी सेलुलर, लेकिन इसका जो ईस्ट मेंबर है वो यूनिसेलुलर होता है। और किंगडम प्लांटी और एनिमेलिया हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, तो इनके क्वेश्चन अगर आपको अभी भी नहीं क्लियर हुए हैं तो आप विजिट कर सकते हैं दोबारा वीडियो को, क्योंकि जो भी इतने सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर हमने देखे हैं तो इनके सारे ही पॉइंट उसमें इंक्लूड हो चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is wall less Monera. Monera का मेंबर वॉललेस कौन सा है? तो यहाँ पे माइकोप्लाज्मा, जिसे हम joker of the plant kingdom भी कहते हैं और PPLO that is pleuropneumonia like organism इसे कहते हैं। स्टूडेंट ये जो है यू बैक्टीरिया, यू बैक्टीरिया से बिलोंग करता है, ट्रू बैक्टीरिया भी इनको कहते हैं। ये स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है स्टूडेंट और ये सर्वाइव कर सकता है ऑक्सीजन के बिना भी। माइकोप्लाज्मा की हम बात कर रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थी बायो, Biological classification के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके बाद आपके जो क्वेश्चन है चैप्टर नंबर फाइव से रहेंगे, class plus one morphology of the plant. Plant की मॉर्फोलॉजी, प्लांट उसकी जो लीव्स हैं, फ्लोरल स्ट्रक्चर्स हैं, फ्लावर का डिटेल स्ट्रक्चर है, फैमिलीज़ हैं, वहाँ से जितने भी क्वेश्चन आए हैं और वेटेज अच्छा है, इस चैप्टर से काफ़ी क्वेश्चन हैं। और इन जो हमने अभी तीन चार चैप्टर करे इनसे ज़्यादा वेटेज वहाँ पे उसका है, तो उनको उसको मिस मत करिएगा। उसके बाद एनाटॉमी वाला चैप्टर साथ में ही हम कर लेंगे, बॉटनी का पोर्शन आगे रहने वाला है आपके इसके बाद, क्योंकि फिजियोलॉजी, फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन वाले चैप्टर भी इसके बाद आने वाले हैं। Okay students, so this is all about for today. अगर आपको मटेरियल अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और कमेंट भी कर दीजिए, क्योंकि अगर आपकी रिक्वायरमेंट पता चलती है कमेंट से कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है या फिर आप किस तरह की वीडियो की डिमांड करते हैं, तो हमें भी एक आइडिया लग जाता है, तो उस बेसिस पे हम भी फिर आगे अपना नई सीरीज़ या मटेरियल लेके आ सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।